Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं। आज हम लोग pharmaceutics में चैप्टर नंबर फाइव जो हम लोग पढ़ रहे थे, pharmaceutical dosage form, जिसके अंदर हमारा चल रहा था liquid oral preparation. इसके अंदर ये लास्ट टॉपिक रहेगा dry powder for reconstitution. क्या मतलब होता है इस रिकॉन्स्टिट्यूशन का? रिकॉन्स्टिट्यूशन का मतलब होता है आप किसी चीज को दोबारा से रिकॉन्स्टिट्यूट कर रहे हैं, वापस से मिला करके बना रहे हैं, ठीक है ना। तो ड्राई पाउडर जैसे देखा होगा, कुछ सिरप होते हैं, उनके साथ पाउडर आता है, पानी मिला करके हम सिरप बना लेते हैं, ठीक है ना। इंजेक्शन होते हैं, उसके अंदर पानी मिला करके उसको घोल करके हम लोग फिर इंजेक्शन लगाते हैं। तो बस उसी पाउडर की बात हो रही है। अच्छा, यहाँ बड़ा आसान चीज है, पाउडर का वही सेम क्राइटेरिया रहेगा, ठीक है। पाउडर का क्राइटेरिया वही रहेगा जो हम लोगों ने टैबलेट या कैप्सूल के टाइम में पढ़ा था। पाउडर की सारी खासियत वही सब रहेंगी, कैसे क्या क्या होता है। फिर हम फाइनली पाउडर फॉर्म बना लेते हैं, वहां पे हम लोग क्या कर लेते हैं, पंचिंग करके टैबलेट बना लेते हैं अपनी, और यहां पर हम लोग क्या करेंगे, उसको सिंपल पैक कर देंगे शीशी के अंदर या बोतल के अंदर। कुछ एडिशनल जो उनके एक्सिपिएंट्स होते हैं, IT वगैरह, वो थोड़े से चेंजेस हो जाते हैं, ठीक है। बाद बाकी चीज जैसे कि हम लोग टैबलेट में बाइंडर्स डालते हैं ताकि बंध जाए, यहाँ नहीं डालेंगे क्योंकि हमें बांधना नहीं है, ठीक है ना। तो थोड़े से एडिटिव में चेंजेस आते हैं, बाद बाकी चीजें वही रहने वाली हैं। तो यहाँ पे मेन चीज हमें सीखनी है कि हम लोग रिकॉन्स्टिट्यूट कैसे करते हैं। यहाँ पे ये इस चैप्टर का देने, इस टॉपिक का देने का मेन मकसद यही है कि किस तरीके से रिकॉन, किस तरह से उसे मिलाएं, उसका एक सही तरीका होता है, ठीक है। तो फिलहाल हम कुछ बातें और देख लेते हैं, थोड़ा सा पिछला भी रिवाइज कर लेंगे। आओ देखते हैं। ओके, इंट्रोडक्शन की बात करें, powder are the simplest dosage form. Obviously बात है, सबसे सिंपल है, बना लिया पाउडर, डोज बनकर तैयार हो गई हमारी, सबसे सिंपल है। And the basis of many other solid dosage form such as tablet and capsule, सही तो कह रहा है। और दूसरे सॉलिड डोजेस फॉर्म का बेस है, यानी कि टैबलेट और कैप्सूल जो होता है उसको पहले हमको दवाइयों को पाउडर फॉर्म में तो करना पड़ेगा, तभी तो आगे जाकर के टैबलेट कैप्सूल बनेगा, नहीं तो नहीं बनेगा। बात समझ में आ रही है ना? तो ये बेसिस है, यानी कि आधार है दूसरे डोजेस फॉर्म का, जैसे कि टैबलेट और कैप्सूल का, जो मैंने अभी स्टार्टिंग में डिस्कस किया, यानी कि बताया अभी। ओके, अभी क्या कह रहा है, A pharmaceutical powder is a mixture of finely divided. Finely मतलब होता है एकदम पीस पीस के चूरा कर दिया, एकदम महीन कर दिया। फाइनली जब कहा जाएगा फाइनली डिवाइडेड, इसका मतलब होता है महीन चूरा, एकदम महीन पिसा हुआ। ड्रग और chemical in a dry form, ठीक है ना। फार्मास्यूटिकल पाउडर क्या होता है, जब फाइनली डिवाइडेड ड्रग, यानी एकदम पिसा हुआ जो ड्रग होता है या कोई केमिकल है, इन अ ड्राई फॉर्म, अपनी सूखी अवस्था में, that may be intended for internal, जिसका की इंटेंशन है इंटरनल ओरल पाउडर, या तो बॉडी के अंदर जाएगा या एक्सटर्नल, या पाउडर का हम लोग कई बार क्या करते हैं, छिड़क लेते हैं ऊपर, डस्टिंग पाउडर होता है, है ना, जैसे टॉक पाउडर होता है, डस्टिंग पाउडर होता है, या एक्सटर्नल टॉपिकल और dusting powder use and available in crystalline और अमॉर्फस फॉर्म। क्रिस्टलाइन और अमॉर्फस हमारी सॉलिड की फॉर्म्स होती हैं, ठीक है ना। तो इस तरीके से हमारे पास क्या है, पाउडर के दो तरीके के रूप मौजूद हैं, या तो हम उसे खा भी सकते हैं या बॉडी में ऊपर लगा भी सकते हैं, डिपेंड करता है किस पर्पज से हम लोग उसका इस्तेमाल कर रहे हैं। क्लियर है। Powder were originally designed as a convenient mode of administration hard vegetable drugs such as roots, bark and wood. तो ऑब्वियसली बात हमको पता है, ओरिजिनली एकदम थोड़ा सा पीछे चले जाए हम लोग 100, 200, 300 साल पहले, तो जो पेड़ होते थे उनकी जड़ें या रूट या लकड़ी या पत्ते उनको पीस करके पाउडर बना करके चूरन फॉर्म में दिया जाता था। टैबलेट नहीं हुआ करती थी पहले, है ना। तो ये लाइन सिर्फ समझाने के लिए कि powder were original designed as a convenient mode, सबसे आसान तरीका था ये दवाइयों को लेने का। फिर आए हमारे पास ग्रेन्यूल्स। ग्रेन्यूल्स के जिक्र मैं कर चुका हूं पाउडर जब टैबलेट और कैप्सूल बनाया था, ठीक है। Granules are prepared aggregate of powder material. Powder को हम लोग जोड़ लेते हैं तो क्या बनते हैं, ग्रेन्यूल्स बनते हैं। ग्रेन्यूल को डिटेल में जानने के लिए क्या पढ़ें, टैबलेट, है ना, वही ग्रेन्यूल्स की बात हो रही है। एग्रीगेट मतलब झुंड, आपस में चिपक कर क्या बना रहे हैं, ग्रेन्यूल्स बना रहे हैं। Granules are prepared aggregates of powder material to form a larger particle, थोड़े से बड़े हो जाते हैं, 2 से 4 मिलीमीटर। ग्रेन्यूल्स में भी यूज एज सच, ग्रेन्यूल्स को हम लोग एज सच भी इस्तेमाल कर सकते हैं, खा सकते हैं डायरेक्ट पाउडर को, मतलब ग्रेन्यूल्स क्या है, पाउडर के फॉर्म में आते हैं। मार्केट में जैसे कि तुम लोग देखते होगे बहुत सारी मेडिकल प्रिपरेशंस हैं या पाउडर्स हैं जो ग्रेन्यूल्स की फॉर्म में आती हैं, डालते हैं सीधा खा लेते हैं हम लोग, ठीक है ना। ग्रेन्यूल्स ऑफ मेडिसिनल वैल्यू और in making tablets and capsule, या उसी का हम लोग टैबलेट या कैप्सूल में आगे जाके कन्वर्ट कर सकते हैं। इसीलिए इस लाइन को डाला गया है बेटा यहाँ पर, जिससे कि कोई कंफ्यूजन ना रहे, पाउडर का पूरा टैबलेट कैप्सूल वाला ही पार्ट रहेगा यहाँ पर, ठीक है। Because of better flowability of granules compare to powder, ये सब बातें हमने करी है कि जो ग्रेन्यूल्स होते हैं वो बेटर फ्लो करते हैं पाउडर के कंपैरिजन में, सब डिस्कस किया हुआ है। तो ये तो हो गया हमारा टैबलेट वाला पार्ट से, जिससे कि ये कोई कंफ्यूजन ना रहे कि ये वही पाउडर्स हैं, बस फर्क इतना है कि इनको हमने टैबलेट या कैप्सूल में कन्वर्ट नहीं किया है, सीधा सीधा खाने के रूप में ले रहे हैं, जैसे चूर्ण वगैरह आते हैं अपने, ठीक है ना। अब पाउडर के एडवांटेज क्या है? Advantage, powders are used both internally and externally, हम इसको दोनों तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन टैबलेट कैप्सूल को नहीं कर सकते। Powders are more stable than liquid dosage form, liquid के कंपैरिजन में ज्यादा स्टेबल है लिक्विड के कंपैरिजन में, ठीक है ना। जैसा जिसके कंपैरिजन में बेटर है ना, जैसे हम कह रहे हैं पाउडर्स आर मोर स्टेबल, बेटा अगर इतना लिख दोगे ध्यान रखना एग्जाम में तो गलत हो जाएगा ये, ठीक है। स्टेबल है पर किससे भाई, किसी से तो लेस स्टेबल भी होंगे, पाउडर है टैबलेट कैप्सूल से हो सकता है लेस स्टेबल हो, लेकिन लिक्विड के कंपैरिजन में ज्यादा स्टेबल है। तो ये कुछ चीजें ध्यान रखनी है कि हम किससे कंपेयर करके किसकी खासियत जो बता रहे हैं और किसके कंपैरिजन में बता रहे हैं, ठीक है।
The change of incompatibility are less as compare to liquid dosage form. जो इनकॉम्पेटिबिलिटी चेंजेस होते हैं पाउडर में, जैसे लिक्विड बन जाता है तो उसके अंदर इनकॉम्पेटिबिलिटी चेंजेस आ जाते हैं, ठीक है, समझते हो इनकॉम्पेटिबिलिटी क्या होती है, आस असमंजसता जिसे कहते हैं हम लोग, है ना, आपस में कंपोनेंट इंग्रेडिएंट्स में आपस में असमंजसता हो जाती है, ठीक है। It is suitable for paediatric patient, बच्चों के लिए भी ठीक है, चूर्ण वगैरह होता है, पाउडर खा लेते हैं बच्चे, थोड़ा मीठा पाउडर होगा तो। Powders are more easy to transport than liquid dose form, ठीक है। अब ये कहीं ना कहीं टैबलेट कैप्सूल के कंपैरिजन में लिक्विड डोज फॉर्म से ज्यादा बेटर है, तो सारा कंपैरिजन लिक्विड डोज फॉर्म से ही किया हुआ है, ये दिमाग में सेट कर लेना। सारा कंपैरिजन किससे है, लिक्विड डोज फॉर्म से कर दिया, उनसे बेटर है ज्यादा, ठीक है ना, इजीली ट्रांसपोर्ट हो सकता है। The onset of action of powder drug is rapid compare to other solid doses form. Tablet या कैप्सूल पहले क्या होंगे, पेट में जाएँगी, घुलेंगी, लेकिन ये ऑलरेडी क्या है, पिसे हुए हैं, सीधा खाते हैं, सीधा जाके डिजॉल्व हो जाते हैं। टैबलेट पहले टूटेगी और टूटेगी और टूटेगी, डिसइंटीग्रेट होती है, इसमें डिसइंटीग्रेट होने जैसा कुछ नहीं होता है। बात समझ में आ रही है? सिंगल डोजिंग, इसकी सिंगल डोजिंग कर सकते हैं, छोटे छोटे पुड़िया बना देते हैं कि हाँ सिंगल डोजिंग हो जाती है कि हाँ ये पुड़िया सुबह खाना, ये पुड़िया शाम को खाना, ये पुड़िया शाम को खाना, आ, इवनिंग में खाना या रात में खाना, ठीक है। और हम कैसे कर सकते हैं पाउडर की सिंगल डोजिंग कि एक चम्मच सुबह दूध में डाल के खा लो, है ना, तो इस तरह से इसकी डोजिंग की जा सकती है। डिसएडवांटेज क्या है, ड्रग हैविंग बिटर, अगर कड़ुआ है या नॉइजियस, खाने से जी मचलता है, एंड अनप्लीजेंट टेस्ट खराब है, can't be dispensed in powder form. अगर कोई दवाई हमारी कड़ुई है, नॉइजियस है जिससे कि जी मिचला सकता है, या टेस्ट खराब है, उसको हम पाउडर के रूप में नहीं दे सकते हैं। During the mixing of powder there may be loss of drug. Powder को जब मिक्स करते हैं तो ड्रग का लॉस हो सकता है क्योंकि उड़ जाता है, थोड़ा बहुत छलक जाता है इधर उधर, ठीक है। डेलिक्यूशन, डेलिक्यूशन और हाइग्रोस्कोपिक, यानी कि जो आ, एक तरह से सिंपल सी बात है, जब पानी पकड़ ले, डेलिक्यूशन जो नमी सोख ले, किससे, मॉइस्चर, एटमॉस्फेयर से, ठीक है ना। Drugs can't be dispensed in powder form, जो एटमॉस्फेयर से, एटमॉस्फेयर से हमारी सराउंडिंग से नमी को खींच करके गीला हो जाता है, जैसे कि बरसात में नमक हो जाता है गीला, है ना, तो ऐसी कंडीशन में हम दवाई को पाउडर फॉर्म में नहीं दे सकते हैं। क्यों? पाउडर खुला हुआ रहता है, कई बार ढक्कन खोला, नमी गई अंदर, तो पूरा पाउडर हमारा बेकार हो जाएगा। Drug which get affected by atmospheric conditions are not suitable for dispensing in powder form. कुछ अदर एटमॉस्फेरिक कंडीशंस हैं जैसे कि लाइट है, ठीक है, और आसपास का जो सराउंडिंग है, हीट है, अगर इन सब चीज़ों से भी उसके ऊपर अफेक्ट पड़ता है एटमॉस्फेरिक कंडीशन का, तो भी हम उसको पाउडर फॉर्म में नहीं दे सकते हैं। नॉट एक्यूरेट डोज फॉर्म्स, ठीक है, हम सिंगल डोज दे तो सकते हैं बट एक्यूरेट नहीं हो सकती है। हमने कहा एक चम्मच, तो एक चम्मच में कभी कम ज़्यादा थोड़ा बहुत रहेगा। पुड़ियाँ बना रहे हैं तो उसमें भी कई बार थोड़ा बहुत कम ज़्यादा हो जाता है, कई हो सकता है चार ग्राम, साढ़े चार ग्राम, पौने पाँच ग्राम, इस तरीके से एकदम एक्यूरेट नहीं होगा, थोड़ा बहुत वेरी कर जाएगा। Not accurate doses form, clear है? ठीक है। Examples, powder commonly dispensed in a bulk form, ठीक है, powder used in a dry form, ठीक है, बल्क मतलब एक साथ जो ढेर सारा होता है, जैसे कि समझो प्रोटीन पाउडर वगैरह होता है ना, बल्क में दिया जाता है, उसको बल्क फॉर्म कह देते हैं। ठीक है, dry form powder to be dissolve in water before use. अच्छा, पाउडर फॉर रिकॉन्स्टिट्यूशन, तो जो बल्क में पाउडर आते हैं, बल्क जैसे मैंने बताया कि जैसे कि अपना एक सिंपल उदाहरण ले सकते हैं हम लोग, प्रोटीन के डब्बे होते हैं, प्रोटीन खाते हैं हम लोग, वो भी मेडिसिन है, या प्रोटीन कई बार दिया जाता है पेशेंट को, तो बल्क फॉर्म हो गई, बड़ी फॉर्म हो गई। तो जो बल्क में पाउडर्स आते हैं वो तीन कैटेगरी के होते हैं। कैसे कैटेगरी के हो गए? Powder used in dry form, dry जैसे कि अपना प्रोटीन पाउडर हो गया। Powders to be dissolve in water before use, कुछ पाउडर्स को हमें पानी में डाल करके खाना होता है। और तीसरी कैटेगरी आती है इसमें पाउडर्स फॉर रिकॉन्स्टिट्यूशन, ये अपने सिलेबस में इसको हम पढ़ेंगे, ठीक है ना। थोड़े बहुत मैंने और भी ले लिए यहाँ पर, इन दोनों को हल्का हल्का डिफाइन कर दे जिससे कि तीनों में एक डिफरेंस आपके दिमाग में क्रिएट रहे। तो अपने सिलेबस में क्या है, पाउडर फॉर रिकॉन्स्टिट्यूशन, क्लियर है। Now powder used in a dry form, dry मतलब सूखा, जैसा है नगाला चम्मच खा लिया, या कोई और तरीका हो सकता है, ठीक है, यूज करने का। Powders for topical application, example antibacterial and anti fungal powder, जैसे कि अपना आता है ना वो पाउडर्स आते हैं जो, जो थाइज वगैरह होती हैं, इन्फेक्शन वगैरह होता है, छिड़क लेते हैं पूरी बॉडी में, नाइसिल पाउडर हो गया अपना, है ना। तो बल्क पाउडर हो गया, ड्राई फॉर्म में डायरेक्ट इस्तेमाल हो रहा है खाने को या लगाने को, क्लियर है ना। तो powders for topical application, bulk, bulk मतलब समझ गया ना, एक साथ क्वांटिटी में जो इस्तेमाल हो रहा है, ठीक है। अच्छा, रिकॉन्स्टिट्यूशन को भी बल्क क्यों कहा गया है? जो सिरप आते हैं उसमें बल्क में आ गया, हमने उसको मिला लिया, फिर हम उसको डोज, थोड़ी थोड़ी डोज में खाते हैं, तो यानी कि कहीं ना कहीं जो हम थोड़ी थोड़ी मात्रा ले रहे हैं और उसके अंदर मान लो हमारी जो सिरप है सुबह दोपहर शाम लिया हमने और चार या पांच दिन सिरप चल गया, तो वो चार या पांच दिन के लिए एक साथ बल्क में आया हमारा इतना पाउडर, उसको मिला करके बनाया, इसलिए उसको बल्क कहा गया, ठीक है। तो टॉपिकल एप्लीकेशन, टॉपिकल मतलब समझते हो ना, टॉपिकल मतलब बाहरी शरीर में ऊपरी हिस्से में जो इस्तेमाल होते हैं, उसमें एंटीबैक्टीरियल, एंटी फंगल पाउडर हो सकते हैं और नॉन मेडिकेटेड पाउडर जैसे कि टॉक पाउडर, टॉक मतलब वही पाउडर जो हम लगाते हैं अपना, पॉन्ड्स का है, नाइसिल है वगैरह वगैरह, ठीक है, जिसके प्रोटेक्टिव एक्शन होता है। Dusting powders are applied to various parts of the body as lubricants, protective, absorbent, antiseptic, anti antipruritics, anti bromhidrosis agent, astringents and antiperspirants, ठीक है। तो ये जो डस्टिंग पाउडर है, जिसके कई सारे मतलब जो डस्टिंग पाउडर हम बॉडी में अप्लाई करते हैं ऊपर से, उसके कई सारे फंक्शंस होते हैं। लुब्रिकेट कर सकता है, प्रोटेक्ट करेगा, एब्जॉर्ब करेगा, एंटीसेप्टिक हो सकता है, ठीक है, एंटीप्रूराइटिक होगा, एंटी ब्रोमहाइड्रोसिस एजेंट की तरह काम कर सकता है, एस्ट्रिंजेंट की तरह काम कर सकता है, या एंटी एंटी पर्सपिरेंट है ना, कुछ लोग पसीना नहीं निकलने देते हैं, तो ये इस तरीके से उसके काम हो सकते हैं। तो बल्क पाउडर का मतलब क्लियर हो गया है, अब दिमाग में सेट हो गया। अब इमेजिन कर लो बल्क पाउडर तुम्हारे घर में कहां कहां पे मौजूद है, फटाफट इमेजिन करो, फटाफट।
ठीक है, ये पार्ट तो तुम अपने घर से कंपेयर कर सकते हो। अब डेंटल क्लींजिंग पाउडर, ये लोग हर किसी को समझ में नहीं आएगा जल्दी, क्योंकि ये डेंटल वाला एक पाउडर होता है जिसे हम डेंटिफ्राइसिस भी कहते हैं। जनरली कंटेनिंग अ सोप और डिटर्जेंट, इसके अंदर सोप या डिटर्जेंट इंक्लूड होता है। Mild abrasive and an anti carcinogenic agent, है ना, जो दांतों के लिए इस्तेमाल हो रहा है पाउडर, तो उसमें ऑब्वियसली बात है एब्रेसिव, घर्षण करने वाली चीजें मौजूद रहती हैं। ये भी बल्क में आते हैं, ठीक है। इंसफलेशंस, इंसफलेशंस क्या होते हैं? They are medicated finely divided powders. Medicated होते हैं यानी कि उसके अंदर केमिकल्स होते हैं जो हमको ठीक करते हैं और बहुत ही महीन होते हैं, to be applied into body cavity. याद कर लेंगे, insufflation body cavity, insufflation body cavity, body cavity insufflation, ठीक है ना। जैसे कि सफोकेशन होता है ना, सफोकेशन कहाँ होता है? सफोकेशन कहाँ होता है? जो जगह बंद होती है, गुफा टाइप, कैविटी टाइप, तो कैविटी इंसफलेशन, तो इंसफलेशन गुफा, कैविटी, है ना, याद रहेगा। कैविटी हमारी बॉडी में नाक है, कान है, गुफाएँ हैं ये, ठीक है। तो ईयर, नोज, थ्रोट, वेजाइना, ठीक है। तो जितनी भी हमारी बॉडी में कैविटीज है वहाँ पर जो दवाइयाँ या पाउडर इस्तेमाल हो रहे हैं उनको हम लोग इंसफलेशंस कहते हैं, by means of device known as insufflators. आ, आ, एक छोटी सी मशीन टाइप की आती है, जैसे पंपिंग मशीन होती है, भाप लेते हैं, सॉरी अस्थमा वाले पेशेंट इस तरह पंप करते हैं। इसी तरीके से मशीन्स आती हैं छोटी सी, जो कान में डालेंगे तो प्रेशर से वो क्या होता है, पाउडर अंदर तक चला जाता है, ठीक है ना। बात समझ में आ रही है। उन मशीन्स को हम लोग क्या कहते हैं, इंसफलेटर्स कहते हैं। और अब पाउडर ब्लोअर, पाउडर ब्लोअर जैसे हम लोग फूक मारते हैं फूक, तो वैसे जो मशीन होती है वो पाउडर आगे रख दे, उसमें भर दिया जाएगा और ऐसे हल्का सा प्रेस कर देंगे तो मशीन से पाउडर अंदर ब्लो हो जाता है। ब्लो होने का मतलब उड़ करके एकदम अंदर तक जाएगा और वो अपना फिर इफेक्ट दिखाएगा। Specialized equipment has been developed for the administration of micronized powder. कुछ और इक्विपमेंट भी बनाए गए हैं जो ये अपने बहुत ज़्यादा डिटेल अपने कोर्स में नहीं, इसलिए जस्ट पता समझ लो कि कुछ खास तरह के इक्विपमेंट भी बनाए गए हैं जो माइक्रोनाइज्ड पाउडर को, ठीक है, जो कि रिलेटिवली काफ़ी पोटेंट होते हैं। पोटेंट ड्रग मतलब जो कि काफ़ी शक्तिशाली दवाएँ होती हैं, पोटेंट मतलब जिनकी क्षमता ज़्यादा होता है, शक्तिशाली होती है, तो एक खास तरह के डिवाइस बनाए जाते हैं, उनकी हेल्प से हम लोग बॉडी के अंदर पहुंचाते हैं। The nor, norisodrine sulphate Aerohaler cartridge upward is an example of general purpose insufflator. ठीक है, अब यहाँ पर जो इसका ये डायग्राम दिया, ये बोला हुआ है क्या है, नॉर आइसोड्रीन सल्फेट एरोहेलर, ठीक है, cartridge is an example of general purpose insufflators. ठीक है ना, ये एक एग्जांपल दे दिया है इंसफलेटर का, norisodrine sulphate Aerohaler cartridge. Award company बनाती है इसको, ठीक है ना। कुछ नहीं करना तुम लोगों को, क्या करोगे, अच्छा चलो मैं इसको तुम लोगों को दिखा देता हूँ कि ये कैसा होता है। चलो तो वो तुम लोगों के लिए डायग्राम मैं तुम लोगों को दिखा देता हूँ कहाँ है। ये देखो, ये डायग्राम दिख रहा होगा, डालोगे तो दिख जाएगा, ठीक है। ये कुछ इस टाइप का रहता है, ठीक है। तो इंसफलेटर्स है ये, इस टाइप का रहेगा, तो इसको इस्तेमाल करने का तरीका यहाँ पे थोड़ा सा रहता है, उसको यहाँ पे अभी डिस्कस नहीं कर रहे। तो सिंपल सी एक मशीन होती है इंसफलेटर, ठीक है ना, बात क्लियर हो गई। चलो आगे आते हैं। Now powder for to be dissolve in water before use. तो ये वो पाउडर थे ड्राई पाउडर जो हम लोग डायरेक्टली क्या है पाउडर के रूप में लेते हैं, ठीक है, हमको यहाँ पे किसी दूसरी चीज की जरूरत नहीं पड़ती है। दूसरे टाइप के जो बल्क पाउडर है वो है डिजॉल्व इन वाटर, हमें पानी के अंदर डिजॉल्व करना है, जैसे कि एंटाएसिड और लग्जेटिव, ठीक है ना, are use to be mixing the direct amount of powder, ठीक है, in a portion of water before swallowing, ठीक है। तो एंटाएसिड्स, कुछ एंटाएसिड्स पाउडर होते हैं या लग्जेटिव्स होते हैं, जैसे कि सिंपल सी बात करें हम यहाँ पे बड़ा सिंपल सा एक आइडिया ले, वो ले सकते हैं हम लोग, ईसबगोल की जो भूसी होती है, है ना, इसको सब लोग जानते हैं, उसको हम पानी के अंदर डाल करके फिर उसका इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। खैर वो पाउडर नहीं भूसी है तो, लेकिन कुछ उसी टाइप से क्या रहेगा, कुछ लग्जेटिव पाउडर्स होते हैं जिसको हम पानी में डालते हैं, ठीक है। एंटाएसिड या लग्जेटिव होते हैं जो कि बड़ी डोज होती है, और used by mixing the directed amount, directed मतलब निर्देशित, जितनी अमाउंट निर्देश की गई है, निर्देशित है, उसके ऊपर लिखी हुई है, उतनी अमाउंट को पाउडर को जनरली एक चम्मच होता है, ठीक है। In a portion of water, कुछ पोर्शन होता है सौ एम एल, ठीक है, पाँच सौ एम एल, पाँच सौ एम एल बहुत ज्यादा हो गया, सौ एम एल, दो सौ एम एल पानी में डाल करके एक गिलास पानी में डालोगे बिफोर स्वेलोइंग, ठीक है, निगलने से पहले। डाइटरी फूड सप्लीमेंट जिसके अंदर प्रोटीन पाउडर वगैरह आ जाएगा। डाउचे पाउडर, डाउचे पाउडर क्या होते हैं, वेजाइनल डाउचेस होती हैं, ठीक है, वेजाइना में इस्तेमाल करने के लिए होती है, are dissolved in warm water, ठीक है। तो जो डाउचे पाउडर्स होती हैं इनको हम लोग क्या करते हैं, गर्म पानी में डाल देंगे बिफोर एज एंटीसेप्टिक और क्लींजिंग एजेंट, पानी में डाल करके फिर क्या है उसको हम इस्तेमाल करते हैं for a body cavity application, यानी कि जब बॉडी कैविटी की एप्लीकेशन, यानी कि बॉडी कैविटी में हम उसको यूज करना होता है इन डाउचे पाउडर्स को, तो गर्म गुनगुने पानी में डालते हैं, ठीक है। They may be formulated for nasal, otic और ऑप्थेल्मिक। वेजाइना के साथ साथ ये नाक, कान और ऑप्थेल्मिक, आंख के आंखों उसके लिए भी यूज में आ सकता है ये, ठीक है, नाक, कान, आंख सबके लिए। Generally since aromatic oils are included in this powder, ठीक है ना, आमतौर पे एरोमेटिक ऑयल्स का इनके अंदर इस्तेमाल होता है, ठीक है। Dispensing in wide mouth glass jar serves to protect against loss of volatile material and permit easy access by the patient. तो कह रहा है डिस्पेंसिंग इन वाइड माउथ, ठीक है, इसका कोई मतलब नहीं हमारे लिए यहाँ पर, लेकिन सिंपल सी बात बता रहा है कि हम जो डिस्पेंसिंग इन वाइड माउथ, जो चौड़े मुंह वाले ग्लास जार्स होते हैं, इसके अंदर हम इसको रखते हैं to protect against loss of a volatile material. जो वोलेटाइल मटेरियल है उससे हम क्या कर सकें, उसे प्रोटेक्ट कर सकें, and permits easy access by patient, और पेशेंट भी क्या कर सके, उसको इजीली एक्सेस कर सके। थोड़ा सा चौड़ा मुंह रहेगा तो उसको एक्सेस करना क्या रहेगा, आसान रहता है। क्लियर है बातें। तो powder to be dissolve in water before use, ठीक है, ड्राई पाउडर जो डायरेक्टली इस्तेमाल हो रहे थे। अब आता है dry powder for reconstitution.
ठीक है, तो वो बेटा इस, उसके लिए है, कभी नॉलेज के लिए आ सकता है कि इसके अलावा भी कोई और, मतलब रिकॉन्स्टिट्यूशन के अलावा भी किसी टाइप के पाउडर होते हैं क्या जो हम लोग इस्तेमाल करते हैं डायरेक्टली? तो आंसर है यस, होते हैं। ठीक है, तो रिकॉन्स्टिट्यूशन हम सब जानते हैं। रिकॉन्स्टिट्यूशन में दो तरह की वैरायटी हम सब जानते हैं। ओरल एंटीबायोटिक, एंटीबायोटिक मेडिसिन आती है बच्चों के लिए, हम लोग ना सिरप मिला लिया, फिर ऐसे शीशियां होती हैं, देखा होगा तुम लोगों ने अपने घरों में, यहाँ तक मार्क होता है, ठीक है, एक में पाउडर, इसके अंदर पाउडर भरा रहता है, और एक क्या रहती है, पतली सी शीशी आती है, इसके अंदर वाटर रहता है। गलत बोतल बहुत गलत बन गई है, ठीक है, तो इस पानी को हम इसे मिलाते हैं, हिलाते हैं, फिर मिलाते हैं, फिर हिलाते हैं, फिर यहाँ तक लेवल कर लेते हैं। याद आया? ठीक है, इसी तरह से हमारे पास इंजेक्शन्स होते हैं, इस तरह से हमारे पास इंजेक्शन्स होती हैं, इसके अंदर क्या रहेगा, पाउडर रहता है, और यहाँ पर अगेन क्या रहता है हमारे पास, वाटर रहता है, और इस पानी के हम लोग इंजेक्शन में भर करके इसमें डालते हैं, फिर हिला करके फिर इंजेक्शन लगा देते हैं। मेरे ख्याल से नब्बे परसेंट बच्चों ने तो देखा ही होगा ये सिरप, तो हंड्रेड परसेंट मान के चलता हूँ मैं, देखा होगा, ठीक है ना, बचपन में पीते भी होगे उसको। तो अब oral antibiotic, for stability problem the antibiotic is prepared in dry form. कई बार क्या होता है, कुछ एंटीबायोटिक्स क्या है, अगर हम उसको डायरेक्टली लिक्विड फॉर्म में अवेलेबल करवा दें तो उनकी स्टेबिलिटी कम हो जाती है या फर्क पड़ जाता है। इसीलिए क्या है, उनकी स्टेबिलिटी प्रॉब्लम को दूर करने के लिए हम उसे पाउडर या ग्रेन्यूल फॉर्म में अवेलेबल करवाते हैं और पैक कर देते हैं सील्ड बोतल में अ गिवन अमाउंट, एक खास अमाउंट को, ठीक है, आ, और उसके अंदर एक खास अमाउंट ऑफ वाटर ऐड किया जाता है इस्तेमाल करने से पहले। क्लियर है बातें? वंस इट इज रिकॉन्स्टिट्यूटेड, एक बार हमने जब इसके अंदर पानी मिला दिया, रिकॉन्स्टिट्यूट कर दिया, the patient should be warned, patient को वार्न किया जाता है of the short shelf life one to two week, है ना। डॉक्टर भी कहता है कि ये दवाई uh, घुलने के बाद सात दिन के अंदर खत्म कर देना, है ना। तो सात दिन मिनिमम है, आपसे चलने को तो वो आठ से दस दिन चल सकता है, लेकिन सात दिन डॉक्टर भी मिनिमम लेके चलता है कि ये पी डालना, नहीं पी पाओ तो फेंक देना, क्योंकि फिर वो दवा सात दिन के बाद काम की नहीं रह जाती। और गांव में ये चीज बहुत से लोगों को कई बार पता नहीं होता है, और यहां आती है दिक्कत, क्योंकि कुछ सिरप तो है कि हमने खोल लिए और पूरे साल इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन ये जो घुलने वाले सिरप हैं ये आप लोग जरूर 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 अपने गांव में या क्षेत्र में पक्का ये चीज बताएं। कुछ लोग क्या करते हैं, घुले हुए सिरप को भी रख लेते हैं। मेरा एक्सपीरियंस है, मैंने देखा है, मैं जब अपने गाँव में गया हूँ, इस घुले हुए सिरप को इन्होंने घोल के रखा हुआ है कि डॉक्टर ने दिया था उधर गर्मियों में, अब सर्दियों में इस्तेमाल कर रहे हैं इस घुले हुए सिरप को, और फिर उससे ना जाने कई बार और तरह की बीमारी या कुछ और तरह के रिएक्शन हो जाते हैं, तो बच्चा फिर प्रॉब्लम में आता है। ठीक है ना, बात समझ में आ रही है? ठीक है, अब आगे आते हैं हम लोग।
हाउ टू, अब देखो ये तो सिंपल सी कहानी थी, क्योंकि यहाँ पर हम सबको पता है पाउडर के बारे में क्या है, होता क्या है, ओरल एंटीबायोटिक, ठीक है, इसके बारे में बात क्या है, पाउडर है, पाउडर वही टैबलेट कैप्सूल वाले सारे पाउडर हैं। मेन मुद्दा यहाँ पर जो आने वाला है कि how to reconstitute oral suspension, सही तरीका क्या है, क्या आपको पता है सही तरीका? क्या आप जानते हैं सही तरीके से कैसे पानी में घोला जाता है? हाँ तो हमें कमेंट करके बताएँ, तरीके बताएँ, और नहीं तो इसे यहाँ गौर से देखें सही तरीका क्या होता है, ठीक है ना। सही तरीका ये होता है, बहुत से लोगों को पता नहीं होता, बहुत से लोग एकदम से लेते हैं, पूरा भर देते हैं पानी, फिर हिलाते हैं, जगह ही नहीं बचती उसके अंदर, ठीक है। तो तरीका देखो क्या है, पाउडर्स फॉर ओरल सस्पेंशन। अब बेटा सस्पेंशन सब करा चुका हूं तो उम्मीद करता हूं सस्पेंशन वगैरह सब समझते होगे तुम लोग अब, ठीक है ना। पाउडर फॉर ओरल सस्पेंशन, जब ओरल सस्पेंशन हमें तैयार करना है, are preparation consisting of solid loose dry particles of varying degrees of fine particle size, ठीक है ना। जब हम ओरल सस्पेंशन की प्रिपरेशन करनी है तो इसके अंदर सॉलिड, लूज और ड्राई पार्टिकल पार्टिकल है, ठीक है। मत लिखो ये लाइन, ये समझने के लिए लाइनें होती है बेटा। देखो मैं हमेशा बोलता हूँ ना, फर्स्ट में कहता लकी का फकीर नहीं बन जाना है कि सर ने लिखा तो हम भी लिखेंगे। अरे सीधी बात जब मैं हिंदी में समझा रहा हूँ ना, समझो। Powder for oral suspension are preparation consisting of solid loose dry particle of varying degree of fine particle size, ठीक है ना। यहां पर क्या सिंपल हम लिख सकते हैं लाइन कि जो पाउडर है वो ओरल सस्पेंशन प्रिपरेशन ऑफ, यहां पे क्या लिख सकते हैं, ड्राई पाउडर प्रिपरेशन ऑफ, सीधा लिखो ड्राई पाउडर, खत्म कहानी, ठीक है। They are develop as dry powder, इस लाइन को यहां से हटा, they are develop as powder mixture of typical ingredient required for an aqueous suspension, ठीक है। तो पहली लाइन में सिर्फ ये बताया गया है कि जो रिकंस्टिट्यूशन होता है ओरल सस्पेंशन का, जो हम बनाते हैं वो फाइन पार्टिकल्स होते हैं, इसको पाउडर के रूप में डेवलप किया जाता है ताकि जो एक्वा सस्पेंशन हम उसे बाद में तैयार कर सकें, ठीक है। आगे आते हैं, powder for suspension are marketed as oral reconstitutable medication. जो पाउडर है सस्पेंशन वाले वो मार्केट किए जाते हैं oral reconstitutable medications in unit dose sachet और मल्टी डोज बोतल, या सिंगल डोज सैशेट में भी इसे मार्केट में आ सकता है या मल्टी डोज बोतल में भी आ सकता है। Most drugs prepared as a dry mix for oral suspension are antibiotic. ज्यादातर जो ड्रग्स मिलती हैं मार्केट में या आती हैं, ठीक है, वो ओरल एंटीबायोटिक्स होती हैं। They may contain excipient to facilitate dispersion, उसके अंदर एक्सिपिएंट हो सकते हैं जिससे कि डिस्पर्जन इजीली हो सके और डिसोल्यूशन आराम से हो सके, टू प्रिवेंट केकिंग। केकिंग मतलब चिपके ना आपस में, वो एक तरह का, ठीक है ना, मतलब या चिपक करके जो एक तरह से कंडीशन क्रिएट होती है ना, चिपक के ब्रेकिंग वाली कंडीशन आती है, वो चीज ना हो। The popularity of this dose form is due to the inherent physical instability of suspension and the desirability of relatively long shelf life. इस टाइप की जो डोज है इस टाइप की जो डोज है वो क्यों आ रही है मार्केट में? वो इसीलिए आ रही है जिससे कि क्या हो सके, फिजिकल इनस्टेबिलिटी। वो जो पाउडर को अगर हम गीले फॉर्म में लेके आएंगे मार्केट में तो बहुत लंबे समय तक स्टेबल नहीं रहेगी, और जो desirability of relatively long shelf life, हम जो लंबे समय तक उसकी स्टेबिलिटी और डिजायरेबिलिटी जैसा है वैसा चाहते हैं, वो लंबे समय तक पाउडर के फॉर्म में तो रह सकता है लेकिन लिक्विड फॉर्म में नहीं रहेगा। तो हम उसे पाउडर के फॉर्म में दे दे रहे हैं, जब आपको इस्तेमाल करना है तुरंत लिक्विड डाल के आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो बेटा ये तीन लाइनें जस्ट फॉर क्या है, समझने के लिए, अगर इनको नहीं भी लिखते हो तो भी चलेगा। तो जैसे मैं कहता हूं कि हर बारी हर चीज को लिखने के लिए नहीं है, कुछ बातें कुछ समझने के लिए भी होती हैं, ठीक है। तो यहां पर एक छोटा सा इंट्रोडक्शन हो गया कि जो ओरल सस्पेंशन है वो क्या है, क्योंकि हमारे पास सारा जो पाउडर आ रहा है वो ओरल सस्पेंशन के रूप में ही आ रहा है। अब types of powder for oral suspension, types की बात करें तो यूनिट डोज, सिंगल डोज वाली आती है और मल्टी डोज वाली भी आते हैं। यूनिट डोज बहुत कम लोग जानते होंगे शायद। यूनिट डोज में तो मैं एक छोटा सा उदाहरण दूं, मैं एक यूनिट डोज जैसे कि आता है ना, कई बार देखा होगा जो कैल्शियम के पाउडर आते हैं, कैल्शियम के सैशेट आते हैं, एक ही डोज होती है, डाला दूध में पी गए। और मल्टी डोज, अपने मल्टी डोज तो होते हैं, सिरप जो आते हैं मल्टी डोज वाले, ठीक है ना। तो सिंगल डोज जनरली किस में आएंगे, सैशेट में आएंगे, पाउच में आते हैं, ठीक है ना। A unit dose sachet of powder could be administered to a patient by sprinkling on the top of semi-solid food such as jelly, ice cream or by suspending in a suitable vehicle. तो कह रहा है जो सैशेट में आता है उसको हम लोग एडमिनिस्टर कर सकते हैं पेशेंट को, पेशेंट को दे सकते हैं बाय स्प्रिंकलिंग, या तो उस पाउडर को हम लोग सेमी सॉलिड फूड, चावल वगैरह है, जेली वगैरह है, आइसक्रीम वगैरह है, उनके ऊपर छिड़क दिया, वो पूरा पाउडर क्या हुआ डाल दिया, ठीक है। या suspending in a suitable vehicle, या सूटेबल व्हीकल पानी या दूध में डाल के दे दिया, ठीक है, सच एज वाटर, जूस, ठीक है। Immediately before administration, immediately before तुरंत एडमिनिस्ट्रेशन यानी खाने से तुरंत पहले इसको हम लोग या छिड़क देंगे या पानी या जूस में डाल देंगे और पेशेंट को फिर तुरंत दे देते हैं। क्लियर है? ये हो गया हमारा single dose. This mode of administration is preferred for paediatric and geriatric population, ठीक है, who may have swallowing difficulty. ये जनरली किसको दिया जाता है? अब पूछा जाएगा ड्राई पाउडर फॉर्म किसको दिया जा रहा है, तो ऑब्वियस ही बात है पेडियाट्रिक, बच्चे नहीं खा पाते हैं टैबलेट या कैप्सूल, बूढ़े को निगलने में दिक्कत आती है, ठीक है ना। तो paediatric and geriatric population, geriatric हो गए बुढ़ापा, जो बूढ़े लोग होते हैं, ठीक है, जिनको swallowing, who may have swallowing difficulty, उनको गोलियां कैप्सूल निगलने में दिक्कत है, तो बेचारे उनको फिर हम लोग इस तरीके से क्या है पाउडर के रूप में खाने के साथ या किसी लिक्विड रूप में डाल के दे देते हैं, and for high dose compound, ठीक है ना। बात समझ में आ गई। A key requirement for this dose form is the palatability of the drug. सबसे बड़ा इस फॉर्म का रिक्वायरमेंट क्या है, पैलेटेबिलिटी, कि वो खाने लायक हो दवा, कड़वी नहीं हो, अचकची सी ना हो, खाए तो टेस्टी लगे, ये होना चाहिए। सबसे बड़ा की रिक्वायरमेंट इसका यही है इस डोज फॉर्म का, ठीक है ना, palatability.
एक्सट्रीमली बिटर और अनप्लीजेंट टेस्टिंग, जो बहुत ही ज्यादा कड़वे हैं या जिनका टेस्ट बहुत बुरा है, drug are generally not suitable for formulation as powder for suspension. जो बहुत कड़वे हैं या बेकार हैं, जिनका स्वाद अच्छा नहीं है, उसको हम लोग पाउडर के रूप में, पाउडर फॉर सस्पेंशन के रूप में नहीं दे सकते हैं। ठीक है, तो बेटा जनरल बातें हैं, ये बातें समझ में आ रही होंगी, घूम फिर के वही सारी बातें हो रही हैं, किनको देना है किनको नहीं देना है, क्या कंडीशन होनी चाहिए ड्रग्स की, ये तीन बातें यहाँ पे निकल के आती हैं। ठीक है ना, तो क्या क्या बातें निकल के आई कि ये किसको दी जाती हैं, बात समझ में आ रही है। ओरल, एक तरह से ओरल ही हम लोग वहां पे पहले भी डिस्कस कर चुके हैं कि इसका क्या फायदा और किनको दिया जाता है, हु है ना, किसको, किसके लिए बन रही है ये, और की रिक्वायरमेंट, सबसे बड़ी खासियत क्या है, क्या कंडीशन है इसकी कि तब हम किसी मेडिसिन को इस रूप में दे सकते हैं। तो सबसे बड़ी खासियत क्या है, वो खाने लायक होनी चाहिए, कड़वी वड़वी नहीं होनी चाहिए। क्लियर है। अब मल्टीडोज की बात कर लें, ठीक है। Multidose powder for oral suspension, the multidose powder for oral suspension are dispensed as powder in suitable size bottle. एक साइज खास तरह की बोतल होती है, है ना, एम्बर कलर बोतल होती है, या प्ला-, आजकल प्लास्टिक की बोतलों में भी आते हैं, ठीक है, उसके अंदर पाउडर मिला हुआ होता है। एक सुटेबल बोतल होती है for reconstitution with water by the pharmacist immediately before dispensing. Dispense करने से तुरंत पहले उसको हम लोग, यानी कि अभी अगर सुबह से खाना शुरू करना है, दोपहर से खाना शुरू करना है, तो तभी हम उस दवा को मिलाएंगे और फिर आपकी खुराक शुरू हो जाती है। Superior stability of the powder dosage form allows long shelf life of the commercial product. कह रहा है सुपीरियर स्टेबिलिटी, जो पाउडर फॉर्म है वो स्टेबिलिटी में सुपीरियर है compare to liquid dosage form, ठीक है ना। तो superior stability of the powder dosage form allows long shelf life, इसकी वजह से उसकी लाइफ लंबी होती है, हम दो दो साल तक पाउडर को सप्लाई कर सकते हैं, मार्केट कर सकते हैं, ठीक है। Of the commercial product at room temperature of the drug that is very unstable in presence of water, और जो कि बहुत ही ज्यादा अनस्टेबल है पानी की मौजूदगी में। तो पानी की मौजूदगी आती ही, इसीलिए डॉक्टर क्या कहता है, एक बार दवा बन गई तो सात दिन के बाद फेंक देना, भले खाओ या ना खाओ, क्योंकि फिर वो बेकार हो जाएगी। The reconstituted suspension has a limited shelf life, उसकी शेल्फ लाइफ बहुत ही ज्यादा लिमिटेड होती है। किसकी? जो रिकॉन, जो बन के तैयार हो गया है हमारा, हमने पाउडर लिया है, डॉक्टर ने कहा खाना है, हमने पानी मिला लिया, अब जो मेरा सिरप तैयार हो गया है उसकी लाइफ बहुत कम है अंडर डेजिग्नेटेड स्टोरेज कंडीशन। जो स्टोरेज कंडीशन है हम सबको पता है, हम सबके घरों में, सबके घरों में क्या है, आज भी गांव देहात के जो लोग हैं, ठीक है, जो लोगों के घर में सारी फैसिलिटीज हैं अच्छी बात है, लेकिन जिन लोगों के घरों में जैसे ज़्यादातर गांव क्षेत्र में चले जाओ तो फ्रिज एसी नहीं है। तो जनरल क्या है, ग-, उनके घरों में टेम्परेचर रहेगा, अगर गर्मी का समय है तो तीस पैंतीस डिग्री का टेम्परेचर रहता ही रहता है, गर्मी रहती है, ठीक है ना। तो ऐसी सिचुएशन में डॉक्टर इसलिए सात दिन कहता है। अदरवाइज अगर आप उसे फ्रिज वाली कंडीशन में रखते हैं तो लगभग चौदह दिन तक आप उसे रख सकते हैं। इस्तेमाल किया, इस्तेमाल करने के बाद फ्रिज में रख दिया तो चौदह दिन। इसीलिए डॉक्टर ने एक आम तरीका अपना लिया, कहीं भी जाओ तो आप लोगों ने सुना होगा डॉक्टर कहता है सात दिन का फेंक देना, क्योंकि उसको भी पता है कि हमारे घर में फ्रिज होने के बाद भी हम लापरवाह हैं, दवाई को ऐसे ही रख देंगे कहीं ना कहीं। ठीक है, बात समझ में आ रही है। या कई बार कुछ लोग क्या होते हैं, अच्छा बच्चा बीमार है तो सफर कर रहे हैं, दो दिन तो फ्रिज में रही, तीसरे दिन सफर पे निकल गए दवाई के साथ, बच्चे के साथ। तो ये सारी कंडीशंस आती हैं। ओके, अब आइडियल प्रॉपर्टी है तो मन से बना के रख दोगे। आइडियल प्रॉपर्टी क्या होती है? The quality attributes of a suspension reconstituted, ठीक है, कौन कौन सी क्वालिटी होनी चाहिए, तो कह रहा है क्वालिटी एट्रीब्यूट्स, जो क्वालिटी एट्रीब्यूट्स हैं एक सस्पेंशन के लिए एक मानक है, ठीक है, for a powder for suspension are same as those of suspension that is marketed in ready to use form. तो सेम कंडीशंस हैं, सेम आइडियल प्रॉपर्टी है। जब वो सस्पेंशन पानी बढ़ने के बाद तो क्या हो गया, सस्पेंशन बन गया, है ना, तब जो प्रॉपर्टीज हैं वो तो दोनों के लिए सेम ही होने वाली हैं। Okay, in addition there are quality requirement for unit dose powder for suspension powder sachet और the multi dose powder for suspension powder in bottle, these include. ठीक है, उसके बाद क्या रहा है, इसके अलावा देर आर क्वालिटी रिक्वायरमेंट्स, कुछ क्वालिटी की रिक्वायरमेंट्स है for the unit dose powder, जो सिंगल डोज पाउडर है, फॉर सस्पेंशन पाउडर सैशेट्स और the multi dose powder for suspension powder in bottle. इनके लिए कुछ क्वालिटी है, क्या है आओ देखें। Fill amount, the amount of powder per container must be tightly controlled. देखो जो सस्पेंशन बन के आता वो तो क्या बल्क में बना लिया, पाँच सौ लीटर बनाया, फिर सब में साठ साठ एम एल जो पचास पचास एम एल सिरप में भरना वो तो भर दिया, वहाँ तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन यहाँ पर हमने क्या हुआ, हमने तुमने देखा हो ना बोतल में इतना सा रहता है पाउडर। अब ये पाउडर सपोज पाँच ग्राम है, तो हर किसी में पाँच पाँच या दस दस ग्राम जो पाउडर है वो हर बारी एकदम फिल अमाउंट है ना। मशीन जब भाई बोतल लगातार आती जा रही है, मशीन इसके अंदर डालती जा रही है, तो जो ये जो अमाउंट है ये बहुत सही रहना चाहिए। अब पता चला तो उन्होंने मार्केट से दो बोतल लेके आई, भाई पंद्रह दिन इलाज चला, दो बोतल लेके आए, एक बोतल में तो था साढ़े चार ग्राम, एक बोतल में निकल गया चार ही ग्राम। तो क्या हो गया, मतलब भरने में दिक्कत हुई फैक्ट्री से ही, तो भाई उसके हिसाब से तो उसने दवा ठीक ली, लेकिन क्यों-, क्योंकि क्या हुआ यहाँ पर दवाइयाँ गड़बड़ थी, डोज प्रॉपर नहीं था, अमाउंट प्रॉपर नहीं था, तो फिर ट्रीटमेंट में दिक्कत आती है। तो इसीलिए कह रहा है कुछ क्वालिटीज यहाँ मेंटेन करनी है, ये देख, देखना बहुत जरूरी है। फिल अमाउंट, ठीक है ना। अब ये आगे लाइन पढ़ने की जरूरत नहीं है, जो मैंने बोल दिया उसी को आप एक्सप्लेन करके लिख सकते हैं। The amount of powder per container, हर एक कंटेनर में मस्ट बी टाइटली कंट्रोल्ड, बहुत ज्यादा टाइटली कंट्रोल होना चाहिए। पांच ग्राम मतलब पांच ग्राम हो सब में। To be as close as possible to the amount listed on the label, जो लेबल पे लिखा हुआ है। चलो यहां तो तब भी पांच या दस ग्राम होता है। जो सैचेट होते हैं, है ना, ऐसे होते हैं ना सैचेट, ऐसे फाड़ने के लिए होते हैं। इसके अंदर मान लो एक ग्राम ही है, तो एक ग्राम को भरना बड़ा बारीक, अगर दो चार दाने इधर उधर हो जाते हैं तो ग्राम में अंतर आ जाएगा, ठीक है ना। तो बड़ा टाइट काम है ये। रिकॉन्स्टिट्यूशन टाइम, तो क्या मतलब है इसका? As powder for suspension are meant for reconstitution by the patient और the pharmacist, the suspension should be readily formed on addition of water and reasonable manual agitation. ऐसा नहीं होना चाहिए री मतलब हम जब उसे रिकॉन्स्टिट्यूट कर रहे हैं, तुमने पानी दे दिया, दवाई दे दी, हमने अभी फाड़ा फूड़ा पानी डाला, अब उसमें हिला रहे हैं हिला रहे हैं, वो तैयार ही नहीं हो रहा, या पाँच से दस मिनट ले लिया, ऐसा नहीं होना चाहिए ना। टाइम नहीं किसके पास, टाइम किसके पास है? तो कह रहा है reconstitution time, a powder for suspension are meant for reconstitution by the patient और द फार्मासिस्ट। जब वो रिकॉन्स्टिट्यूट किया जाएगा किसी पेशेंट या फार्मासिस्ट के द्वारा, the suspension should be readily form, उसको तुरंत बन जाना चाहिए, ठीक है, on addition of water and reasonable manual agitation. थोड़ा सा हिला दो तो बन के तैयार हो जाए, ये नहीं घंटे भर हिला रहे हैं और बन के तैयार ठोक रहे हैं पीट रहे हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। तो ये कुछ क्वालिटी पैरामीटर्स हैं, मतलब एक नॉर्मल सस्पेंशन और रिकॉन्स्टिट्यूटेड सस्पेंशन, सारी आइडियल प्रॉपर्टी सेम है, लेकिन रिकॉन्स्टिट्यूशन वाले में ये कुछ बातें हमें एडिशनली ध्यान रखनी है। तीसरा क्या है? Uniformity of content. Container to container uniformity of content of the powder for suspension is important to assure uniformity of the drug amount dispensed across different container. ठीक है, वही बात आ गई एक तरह से कहीं ना कहीं, यूनिफॉर्मिटी ऑफ जो कंटेंट है, जैसे फिल अमाउंट आ गया कि कितना भरा जाएगा, और यूनिफॉर्मिटी ऑफ कंटेंट, कहीं ना कहीं दोनों चीजें सेम है। तेरा कंटेनर टू कंटेनर, ठीक है, यहां पर उसने केवल क्या किया कि जो अमाउंट भरा गया है उसकी बात कर दी है। यहां पर कंटेनर टू कंटेनर, मैंने जो ये वाली बात करी थी कि ये वाला कंटेनर और ये वाला कंटेनर, कंटेनर टू कंटेनर भी अमाउंट हमारा क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए। फिल अमाउंट में यहाँ पे पहले वाले में क्या था, केवल इतनी बात थी कि जो बाहर बोतल के बाहर मेंशन है उतना ही अमाउंट बोतल के अंदर होना चाहिए, क्लियर है। और कंटेनर टू कंटेनर में क्या है, यूनिफॉर्मिटी ऑफ कंटेंट, कि हर एक बोतल में भी सेम अमाउंट होना चाहिए, ठीक है। Container to container uniformity of content of the powder for suspension is important to assure, ठीक है, जब ये सेम रहेगा हर एक बोतल में तभी ये सुनिश्चित होगा कि हर बार जब वो पेशेंट दवा बोतल लेता है कि उसको दवा सेम मिल सके, ठीक है। फिजिकल एंड केमिकल स्टेबिलिटी की बात करें, the powder for suspension must maintain physical and chemical stability.
ठीक है। The powder for suspension must maintain, उसका अपने आप का खुद का केमिकल और फिजिकल स्टेबिलिटी को मेंटेन रखना है throughout the labelled shelf life, जितना उसमें लेबल्ड है। अगर बोला गया है सात दिन या चौदह दिन, तो उतने दिन तक तो उसे फिर जो मर्जी कंडीशन, कंडीशन जो मेंशन है उन कंडीशन में उतने दिन तक उसे अपनी शेल्फ लाइफ को मेंटेन रखना है, द लेबल स्टोरेज कंडीशन, ठीक है ना। जितना टाइम बोला गया है वो बोलेगा चौदह दिन, अगर बिलो थर्टी डिग्री रखते हो और चौदह दिन तक की दवाई तुम्हारी रहेगी सही, तो उतने दिन तक उसे सही रहना है, ठीक है ना, ये होना ही चाहिए। तो ये कुछ एक्स्ट्रा कंडीशंस हैं उसके साथ में, ठीक है। तो ये कुछ पॉइंट आते हैं कि क्या स्पेशल रिक्वायरमेंट्स हैं, क्या अदर रिक्वायरमेंट्स हैं या आइडल प्रॉपर्टीज होनी चाहिए एक रिकॉन्स्टिट्यूटेड सस्पेंशन में कंपेयर टू नॉर्मल सस्पेंशन, तो ये आंसर आएगा। तो ये पॉइंट बेटा आपका इंपॉर्टेंट होता है जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू में आ सकता है। और जो दूसरा इंपॉर्टेंट है वो ये है how to reconstitute oral suspension. इसको तो तुम कहोगे सर ये तो हमें पता है, ठीक है, तो हमें आता है, नो डाउट मुझे पता है कि ये तुमको आता है, बट इसको समझो, मुझे पता है कहाँ गड़बड़ करोगे वो मैं बताऊँगा तुम्हें। क्या क्या स्टेप है। सबसे पहले determine the type and volume of diluent needed, ठीक है ना। डिटरमाइन द टाइप, उसका टाइप और कितना वॉल्यूम डालना है। टाइप मतलब पानी, साथ कोई भी साधारण वाटर से काम चल जाएगा या डिस्टिल वाटर ही डालना है। Gently shake the bottle to loosen the powder, ये काम कुछ लोग नहीं करते हैं। देखो दूसरा स्टेप ही, हम लोग क्या करते हैं, बोतल ली, खोली और पानी डालना चालू कर दिया। नहीं, उससे पहले जिस बोतल में पाउडर है ना उसको अच्छे से हिला लो, क्योंकि पाउडर कई बार रखे रखे हल्का सा जमता है। जब वो पाउडर पूरा अच्छे से हिल जाएगा, पाउडर खाली पाउडर को ठोक ठोक के हिला लो जिससे कि पाउडर पूरा फैल जाए अच्छे से। ओके, जेंटली, जेंटली मतलब ये नहीं कि बहुत ज्यादा ठोक पीट दो, जेंटली आराम से ठोका पीटी करके बोट है ना, आ, बोतल को लूज द पाउडर, पाउडर को लूज करो, open the cap of the bottle, फिर बोतल की कैप को खोल दो। Step third, for antibiotic bottles with marking. Bottles में क्या होती है, मार्किंग होती है, मैंने बताई थी ना, यहाँ पे मार्किंग रहती है कि यहाँ तक तुम्हें डालना है ना, एक मार्किंग सी रहती है। With marking carefully add cool boiled water. देखो मैंने क्या कहा इसमें ना, टाइप एंड वॉल्यूम ऑफ, कितना वॉल्यूम डालना और टाइप। कहीं पर लिखा होता है कि गर्म, अ, पानी को उबाल के ठंडा करें और मिला लें, कहीं पर आजकल पानी साथ आ रहा है आजकल, ठीक है ना। तो कह रहा है add cool boiled water to about half the height of final marking. ये भी एक गलती करते हैं हम लोग, एक साथ लिया और यहां तक एकदम पानी डाल दिया और फिर हिलाना, हिलाना चालू करते हैं। नहीं, सबसे पहले हमें अगर पाउडर यहां तक है तो ये जो मार्किंग है ना, तो हमें केवल यहां तक पानी डालना है सबसे पहले शुरुआत में, और फिर उसे क्या करेंगे, हिलाएंगे। हिलाने के बाद फिर दोबारा में पानी हम लोग यहां तक करेंगे, फिर हिलाएंगे, फिर अगर कुछ लगता है कम ज्यादा है तो एक्स्ट्रा पानी डाल देंगे, ठीक है ना। पूरा स्टेप बाय स्टेप पढ़ते हैं, ये स्टेप आपको लिखने भी है बेटा अगर एग्जाम में आएगा तो। Final marking on the bottle, as for antibiotic bottle without marking please refer to the antibiotic pack, uh, packaging, patient information leaflets provided by the manufacturer. अब क्या रहा है कि जिनमें मार्किंग है वहां तो ठीक है, और जिनमें मार्किंग नहीं है, as for antibiotic bottle without marking, तो आप रेफर करें, कहां देखें इस चीज को कि कितना पानी मिलाना है, एंटीबायोटिक पैकेजिंग, उसकी पैकेट पे देखें, कुछ ना कुछ पक्का लिखा होगा, या patient information leaflet P I L है ना, इसे क्या बोलते हैं, patient information leaflet P I L, एक अंदर पर्चा सा निकलता है, उसमें सारी इंफॉर्मेशन लिखी रहती है। प्रोवाइडेड बाय द मैन्युफैक्चर, जो मैन्युफैक्चर के द्वारा प्रोवाइड कराया गया है, और योर फार्मासिस्ट या जो तुम्हारे फार्मासिस्ट के द्वारा दिया गया है, for information on the required volume of water, कि कितना वॉल्यूम पानी का मिलाना है, मिक्स करना है, the dry powder antibiotic. You may use marked measuring cup to measure the required amount of water. और अगर उसमें कोई चीज मेंशन नहीं है तो आप कोई ऐसा कप इस्तेमाल कर सकते हैं जिसकी हेल्प से आप मेजर करके उसके अंदर पानी को ऐड कर सकते हैं, ठीक है। इतनी लाइन नहीं लिखनी है तो क्योंकि आजकल क्या हो रहा है <coughs> यहां तक हमारा काम हो जाएगा, यहां तक, ठीक है ना, क्योंकि आजकल सब में मार्किंग आती आती है, तो आप इतनी तीन लाइन लिखोगे केवल। Step four, replace the cap of bottle. Replace करने का मतलब वापस से लगा देंगे कैप, बोतल के कैप को। Shake the bottle until all the powder is thoroughly mixed, हिलाएंगे बहुत अच्छे से कि पूरा पाउडर मिल जाए। Allow the suspension to stand for about two to five minute to rid the air bubble in the bottle. फिर क्या करेंगे, सस्पेंशन को थोड़ी देर के लिए, दो से पांच मिनट के लिए छोड़ देंगे, जिससे कि एयर बबल वगैरह उसके अंदर खत्म हो जाए। Open the cap, carefully add water till the, देखो ये काम भी कोई नहीं करता, हम लोग, हम लोग क्या करते हैं भाई, मैं तो ऐसे ही करता हूँ इसलिए बता रहा हूँ, ठीक है, करता था अब नहीं करता, ठीक है। क्या होता है करके कि आपने जब आधी बोतल मिला ली उसके बाद थोड़ी देर छोड़ देना है, जिससे कि जो बबल्स वगैरह बने वो सब चले जाए, खत्म हो जाए। फिर उसके बाद ओपन द कैप, फिर कैप खोलनी है, carefully add water till the final marking. अब उसको फाइनल मार्किंग तक हमको पानी को ऐड करना है। तुम लोग कहोगे सर ये तो हम ऐसे ही कर लेते थे, दो मिनट की चीज में इतना लंबा <laughs> इतने लंबे इतने सारे स्टेप। <laughs> तो बेटा आइडियल कंडीशन यही है, ठीक है, आइडियल कंडीशन यही है। ओपन द कैप, ठीक है, फिर फाइनल मार्किंग तक डाल देंगे। Replace the cap of bottle, बोतल की कैप को वापस से लगा देंगे। Invert the bottle and shake, फिर बोतल को उल्टा करना है, इन्वर्ट द बोतल है ना, फिर हिलाना है इसको, सीधी बोतल नहीं हिलाई जाएगी, उल्टा करके हिलाई जाएगी। And shake the bottle vigorously, vigorously मतलब काफी तेजी से, for at least five second to get an even suspension, जिससे कि सस्पेंशन हमारा एकतार हो जाए। मेक श्योर, आप सुनिश्चित करें, the medication has dispersed completely before administering to the patient, कि जब भी आप पेशेंट को दवा दें हर बार हिला करके, जिससे कि वो इवनली पूरी दवा अच्छे से खुल चुकी हो। क्लियर है?
ये हमारा क्या हो गया, रिकॉन्स्टिट्यूशन हो गया। अब हम क्या करेंगे, आठवें स्टेप में एडमिनिस्ट्रेशन करेंगे। तो मैंने हेडिंग डाल दी यहां पर। आठवें स्टेप क्या होगा, अब हम पेशेंट को देने जा रहे हैं। Shake the prepared suspension well before giving each dose. हर बार जब भी आप डोज दोगे, हर बार ही आपको सस्पेंशन को हिलाना है। To make sure that you are giving the right dose, use the measuring tool that comes with drug, है ना। कुछ लोग क्या करते हैं, अच्छा ऐसा ले यार, ऐसे पी ले, ये काम नहीं करना है। जो ड्रग के साथ एक मेजरिंग कैप आती है उसकी, उसके हिसाब से आपको लेनी है। Example oral syringe, measuring spoon और calibrated medicated cup, medication cup. कई सारी चीजें हो सकती हैं। ओरल सिरिंज आती है कुछ, जिसमें हम भर करके कि हाँ पाँच एम एल, दो एम एल उतनी पेशेंट को देते हैं। मेजरिंग स्पून आते हैं, कुछ स्पून्स आते हैं आजकल साथ में, वो दे दिए जाते हैं। या कैलिब्रेटेड मेडिकेशन कप, कैलिब्रेटेड जो कप उसके ऊपर लगे तो पाँच एम एल दस एम एल वाले, वो कैलिब्रेटेड होते हैं। कैलिब्रेटेड मतलब नाप करके उसके ऊपर मार्किंग बनाई जाती है, ठीक है। If the drug does not come with a measuring tool, अगर उसके अंदर किसी टाइप का टूल नहीं आ रहा, मतलब ये सब कप वगैरह, मतलब मेजरिंग कैप वगैरह नहीं आ रही है, you may ask your pharmacist to recommended one, recommend one. तो तुम फार्मासिस्ट से पूछ सकते हो कि भैया हम कितनी लें, तो बताएगा कि इतनी छोटी चम्मच, चाय पत्ती वाली चम्मच, है ना, कि घर में खाने वाली चम्मच, उसका एक एक लेते रहो, एक एक चम्मच, दो दो चम्मच। Do not use a kitchen spoon और table spoon as they are not accurate. ठीक है, हम लोग कहते हैं ना कि हाँ दो दो चम्मच कह देते हैं, लोग पीते हैं, लेकिन वो एग्जैक्ट एक्यूरेट नहीं होती हैं। ठीक है, अब storage of reconstituted powder for oral suspension. अब अगला स्टेप होता है, हमने रिकॉन्स्टिट्यूट किया, पेशेंट को दवाई दे दी, अब उसे स्टोर भी करना है। The suspension should either be stored in the refrigerator, या तो उसको हम फ्रिज में रखेंगे, रेफ्रिजरेटर में रखेंगे, और kept at room temperature in cool dry place 25 से 30 डिग्री सेंटीग्रेड, या किसी ऐसे कमरे में रखेंगे जहां पे हमें दिख रहा है कि वहां पे टेम्परेचर 25 से 30 डिग्री है, उससे ज्यादा नहीं है। अदरवाइज स्टेटेड, और या फिर जैसा कहा गया है वैसा। ठीक है, do not freeze the preparation, freeze नहीं करना है। <coughs> सॉरी, डू नॉट फ्रीज मतलब आप जो फ्रीजर होता है ना, फ्रीजर जिसमें बर्फ जमती है, उसके अंदर मत रख देना सिरप को। सिरप जम गया अगर तो बेकार हो जाएगा। ये नहीं कि सिरप को जमा लिया पहले बर्फ, फिर पिघला रहे हैं और फिर पी रहे हैं, ये काम मत करना। ठीक है, step 10, discard any remaining suspension upon expiry as advised after reconstitution. कह रहा है डिस्कार्ड कर दो, फेंक दो बचे हुए सस्पेंशन को अपॉन एक्सपायरी। एक्सपायरी मतलब जितना बताया गया है, 7 दिन 6 दिन, ठीक है, रिकॉन्स्टिट्यूट करने के बाद 6-7 दिन बाद जितनी तारीख बोला गया उसके बाद उसे फेंक दें। नोट, क्या नोट है? If you have more than one bottle of the same suspension, अगर एक ही तरह के सस्पेंशन लेके आए हो और उसकी 2-3 बोतल ले आए हो खरीद के, क्योंकि इलाज लंबा चलने वाला है, finish one bottle before mixing the second one. ये नहीं कि तीनों बोतलें अभी से बना के तैयार करके रख ली।
एक जब खत्म हो जाएगी तब दूसरी बनानी है, ठीक है। बात समझ में आ रही है? रुक जाओ, अभी अभी चैप्टर खत्म नहीं हुआ है। अभी हमारा ओरल सस्पेंशन को रिकॉन्स्टिट्यूट करना हमने सीखा है, मतलब लेक्चर खत्म नहीं हुआ, तुमने कहा हाँ हो गया है ना, कुछ बच्चे तो एकदम रिलैक्स हो गए होंगे। अभी एक चीज और रिकॉन्स्टिट्यूट करेंगे जो शायद तुम लोगों ने नहीं सीखा है अभी तक, जिस तरह से ये सीखा है। तो अगला है हमारा पाउडर फॉर इंजेक्शन। भाई पाउडर तो सबके लिए होता है, चाहे वो ओरल सस्पेंशन के लिए हो या इंजेक्शन के लिए हो। इसके भी कुछ स्टेप हैं, आओ देखें क्या स्टेप है। They may be classified as bulk और डिवाइडेड पाउडर, ठीक है। तो पाउडर फॉर इंजेक्शन ये भी कई तरीके से आते हैं, इनको भी हम बल्क या डिवाइडेड पाउडर के टर्म में, टर्म में कन्वर्ट कर सकते हैं। Injections of drug that are unstable in solution must be made immediately prior to use. तो वही बात आ गई, इंजेक्शंस ऑफ ड्रग्स, ऐसे ड्रग्स इनको इंजेक्ट किया जाना है और जो कि क्या है अनस्टेबल है सोल्यूशन में, पानी के अंदर, उनको हम तुरंत इस्तेमाल करने से पहले बना लेते हैं, ठीक है। And are presented as sterile powder in ampoule, ampoules के अंदर आता है पाउडर के रूम में, ठीक है ना। Sterile water for injection is added for a second ampoule, और दूसरे एम्पुल में उसी के साथ एक दूसरा एम्पुल आता है, उसके अंदर क्या होता है स्टेराइल वाटर होता है, जो उसके अंदर मिक्स करके हम लोग क्या करते हैं इमीडिएटली इंजेक्शन देने से पहले तुरंत उस इंजेक्शन को तैयार करते हैं। आजकल आ, काफी सारे इंजेक्शन जो है वो पाउडर फॉर्म में आ रहे हैं। बात समझ में आ रही है? चलें आगे। अब बस इसके स्टेप है, उसके बाद खत्म हो जाएगा ये। स्टेप क्या है देख लो। क्लीन, अब ये सबको पता है, clean the table top with all purpose cleaner, जहां पे आपको इंजेक्शन रखना है, इंजेक्शन सिरिंज जहां लानी है उसको क्लीन कर लें, अल्कोहल, ब्लीच, वाइप या किसी से भी अच्छे से साफ करें। बेटा देखो तरीका ही यही है, ठीक है ना, रखने को आप ऐसे रख सकते हैं। Wash your hand for 15 second, उसके बाद आप अपने हाथों को धोइए 15 सेकेंड के लिए with warm water and soap और हैंड फॉर्म, किसी से भी धुलिए। गैदर these supplies, तो उसके बाद फिर ये सारी चीजें इकट्ठा कीजिए। अल्कोहल वाइप्स, अल्कोहल की लगी हुई जो रुई होती है ना, vial bottle of liquid used for mixing medicine, जिसके अंदर आप मेडिसिन को मिक्स करोगे, वाइल पाउडर जिसके अंदर पाउडर है, सिरिंज, ठीक है, filter needle and replacement needle अगर इस्तेमाल हो रही है तो फिल्टर नीडल और रिप्लेसमेंट नीडल, ठीक है, अदरवाइज ये सारी चीजें ला करके आप इकट्ठे कर लेंगे। Check vial label for correct drug name, आप उसके बाद ये नहीं कि हाँ बस लगा दिया, सिर्फ इंजेक्शन उठाएंगे, नाम पढ़ेंगे, क्या सही दवा देने जा रहे हो, क्या सही डोज देने जा रहे हो, discard date and mixing instruction, कि कब उसे फेंकना है और क्या मिक्सिंग के इंस्ट्रक्शंस हैं। पढ़ता कोई नहीं है, कोई एक बार पढ़ने के बाद आप लोग हॉस्पिटल में देखते हो ना, सब लोग फटाफट लगा देते हैं, वो लोग पढ़ चुके हैं, उनके पास रोज पेशेंट आते हैं ना, तो वो दवा को कैसे दिया जाना उनको आइडिया होता है, ठीक है।
Remove the plastic cap from both vials, plastic cap जो होती है उनके ऊपर की, आ, एक उसके ऊपर होगी, आ, पाउडर वाले के ऊपर, एक उसके ऊपर होती है पानी वाले के ऊपर, दोनों के ऊपर से हटा देंगे। Use a fresh alcohol wipe, जो अल्कोहल वाइप होती है तो स्क्रब द रबर टॉप, ये देखो ये स्टेप कोई नहीं करता है, ठीक है। अल्कोहल से जो बोतल के ऊपर जो प्लास्टिक रबड़ दिखने लगती है जिसके अंदर सिरिंज घुसा करके हमें पानी खींचना है या आ, मिलाना है, उसको अल्कोहल से साफ करना होता है, ठीक है ना। ये जो अल्कोहल वाइप्स है ये पेशेंट का, आ, पेशेंट के लिए नहीं है, ये इसके लिए है, ठीक है ना। हम उसको क्या कर लिया, हमने स्क्रब कर लिया, उसके टॉप को हमने पोंछ लिया अच्छे से। Each vial for 15 seconds and let air dry, 15 second के लिए उसे पोंछा या रख दिया उसके बाद, फिर सूखने दिया उसे। Remove syringe from package, syringe को निकालेंगे। Tighten needles and pull the needle cover straight off. और उसके बाद क्या होता है, टाइटन नीडल्स, जो नीडल के ऊपर वाला होता है ना उसको पोर्शन को ऐसे करके टाइट कर देते हैं और उसको फिर आगे वाला जो होता है उसे खींच के बाहर निकाल लेते हैं, फिर हमारी सिरिंज दिखने लगती है, ठीक है। Pull the plunger back, plunger क्या होता है, जो उसके पीछे खींचने वाला होता है, सिरिंज के पीछे खींचते ना, plunger back to draw air into the syringe, जिससे कि सिरिंज के अंदर हवा आ जाए। It should equal to the amount of liquid you need to mix your medicine which is, जितने एम एल की भी है, पाँच एम एल, दस एम एल, पंद्रह एम एल, पंद्रह एम एल की सिरिंज नहीं होती, पाँच एम एल की है। कई बार इंजेक्शन दो एम एल का होता है, कई बार तीन एम एल का है, कई बार पाँच एम एल का है, ठीक है ना। तो ये देखो, ये प्लंजर है, ये बैरल है, ये निडल है, ये सिरिंज है हमारी, ठीक है ना। तो आप प्लंजर को उतना खींच लेंगे जितना आपको उसके अंदर पानी को मिलाना है करके, ठीक है। Insert the needle into the vial of liquid, फिर वाइल ऑफ लिक्विड में आप डालेंगे, push the air into the vial, और फिर उसको एयर को उस वाइल में पुश कर देंगे। ये तरीका होता है, लेकिन लोग क्या करते हैं, सीधा सिरिंज डाली और फिर पानी को खींचते हैं, ये तरीका नहीं होता है, ठीक है। जब आप एयर को पुश कर देंगे ना उसके अंदर, तो उसके अंदर एक प्रेशर क्रिएट हो जाता है। उस प्रेशर क्रिएट होने से क्या होता है, उत-, जब आप छोड़ देंगे उसको तो वापस से जब सिरिंज खींचती है अपने आप एयर प्रेशर से, उतना ही पानी आता है जितना कि आपने उसके अंदर खींच के उसे रखा होता है। यानी कि आप जब सिरिंज को पहले ही खींच के जितना पीछे कर लेंगे, सपोज आप यहां पर तीन एम एल है, आपने इसको तीन एम एल पीछे खींच लिया, यहां तक क्या हवा भर गई, फिर आपने इसको जिसके वायल के अंदर डालेंगे ना इतनी हवा, उसके अंदर उतना प्रेशर क्रिएट हो जाएगा। फिर उस प्रेशर से मान लो इसके अंदर ये सपोज ये बोतल है इस टाइप है, ठीक है, तो इस प्रेशर से वापस इसके अंदर दवा आएगी और तीन एम एल तक ही वो पानी या लिक्विड है वो भरेगा इसके अंदर, उससे ज्यादा नहीं भरेगा। इससे क्या हमारी डोजिंग एक्यूरेट हो जाती है। आगे आते हैं, keep your thumb on the plunger of the syringe, syringe के प्लंजर पे अपने थंब को रखो। Turn the vial upside down, जो वाइल है उसको अपसाइड डाउन, ठीक है, उल्टा कर देंगे। Pull back on the plunger to remove the liquid, ठीक है ना।
Keep your thumb on the plunger of the syringe, syringe के प्लंजर थंब रखेंगे। Turn the vial upside down, उसको अपसाइड डाउन करेंगे, ठीक है। Pull back to the plunger to remove the liquid, ठीक है ना। पुल बैक, उसको खींचेंगे ताकि लिक्विड रिमूव हो जाए। Tap syringe to move air bubble, uh, to the top. उसके बाद जब हमने सिरिंज को निकाल ली उसके अंदर से, फिर उसको टैप करेंगे, जो एयर बबल है वो बाहर निकल आए। Push them back into the vial, फिर हम उसको वापस से वायल में डालेंगे। Make sure the needle tip is in the liquid as you pull back on the plunger slowly to draw out the correct amount which is dash M L. ठीक है, तो वो पूरी प्रोसेस है यहाँ पर कि हमने उसमें खींचा, फिर उसे वापस खींचेंगे, उसमें कुछ एयर, एयर आ जाता है, ठीक है ना, एयर को ठोक के फिर उसे ऊपर निकालते हैं, फिर वापस डालेंगे, फिर वापस से निकालेंगे, जितना हमें चाहिए उतना अमाउंट हमारा यहाँ पर आ जाएगा। पूरी प्रोसेस ये लिखी हुई है यहाँ पर, ठीक है, कि क्या क्या कैसे कैसे करना है, सबको पता है, उस प्रोसेस लिखी हुई है। Step number 11, remove the needle and syringe from the vial, ठीक है, नीडल और सिरिंज को वायल से बाहर निकालेंगे। Insert needle into the vial of powder. अब जो पानी उसके अंदर भर गया है, बच्चे कहेंगे सर क्या खोकट पाल दिए ये। <laughs> बेटा जो प्रोसेस है ना वो पूरी लिखी हुई है, ठीक है, परेशान नहीं हो, इसको सिंपल भाषा में आप लोग लिख सकते हो कि हमने उसमें यहाँ पे एक लाइन लिख देना केवल, जिनको दिक्कत आ रही है कि हमने सिरिंज को पानी डालेंगे। टेक, यहाँ पे सीधा लिखना, टेक द, uh, रिकमेंडेड या administered amount from the liquid vial into the needle, इतना लिख देना केवल, ठीक है ना। Remove needle and syringe from the vial, needle और सिरिंज को बाहर निकाल लेंगे, ठीक है। Insert the needle into the vial of powder medicine. ये क्लियर हो गया ना, ये क्या था, ये किस तरीके से था, ठीक है। Insert the needle into the vial of powdered medicine. अब जिसके अंदर पाउडर है उसके अंदर नीडल को डालेंगे और पूरा पानी प्रेस कर देंगे। And inject the liquid slowly down the side of the vial. Vial के साइड से होता हुआ, सीधा पाउडर में नहीं, वाइल के साइड से होता हुआ पानी उसके अंदर जाए। Roll the vial until you can't see any more powder. उसको रोल करें, हिलाएँ जब तक कि उसके अंदर एक भी पाउडर करना आपको दिख रहा है। And the liquid is clear, और वो लिक्विड पूरा क्लियर ना हो जाए। If your nurse told you to use filter needle, switch to one the way your nurse showed you before you pull out the medicine from the vial, ठीक है ना। अगर आपकी नर्स आपको फिल्टर नीडल यूज करने के लिए कह रही है, if your nurse told you to use a filter needle, ठीक है ना, कि फिल्टर नीडल का इस्तेमाल होना है, switch to one the way your nurse showed, ठीक है ना, जिस तरीके से आपकी नर्स ने बताया है, before you pull out the medicine from the vial. तो मेडिसिन को वायल से खींचने से पहले जिस तरीके से बताया गया उस तरीके से आप काम करें। As you did before, remove the bubbles, जैसे पहले किया था उसको सिरिंज को उल्टा करेंगे, ठोकेंगे, उसमें से बबल्स को निकालेंगे, ठीक है। And pull out the correct amount of medicine, फिर जितना करेक्ट अमाउंट ऑफ मेडिसिन वहां से बाहर निकालेंगे, विच इज डैश एम एल, जो भी एम एल था। It's okay to have tiny bubble, अगर कोई छोटे मोटे बबल है तो ठीक है। On the inside of the syringe, syringe के अंदर कोई बहुत छोटे ओके तो ओके है, कोई दिक्कत नहीं है। Remove the needle and syringe from the vial, ठीक है ना।
नीडल और सिरिंज को वायल से बाहर निकाल देंगे। Carefully put the needle cover back on, वापस से नीडल के ऊपर वो कवर, जो सुई के ऊपर कवर होता है ना, वापस लगा देंगे। Remove the filter needle if you used one and change to the regular needle, ठीक है ना। Remove the filter needle if you used once, अगर एक बार इस्तेमाल किया तो हटा देंगे और चेंज कर देंगे टू द रेगुलर नीडल से। बात समझ में आ रही है, क्लियर है? तो कुछ नहीं है, इंजेक्शन लगाने की हमारे पास प्रोसेस थी ये। इसको आप अपनी भाषा में, मतलब सिंपल ये है कि इसको एक बार आप लिख करके प्रैक्टिस कर लें। इसको यहाँ पे टॉपिक को पढ़ाने का मतलब केवल ये है, ये आता सबको होगा, मुझे पता है, कुछ दो चार पॉइंट भूल भी जाओगे तो फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो अब लास्ट में देखें क्या दे रहा है हमारे पास ये। हम्म। अच्छा, प्रिपरेशन ऑफ पाउडर है, reduction of particle size, trituration, pulverisation, levigation, ये मैंने लास्ट में सिर्फ इसलिए डाल दिया है जिससे कि बातें आपको रिवाइज हो जाएं कि जो हम लोगों ने वहां पढ़ा था टैबलेट और पाउडर फॉर्म में, वही सारी चीजें यहाँ पर हैं। रिडक्शन ऑफ पार्टिकल साइज हो गया, ठीक है, सीविंग, वेइंग, मिक्सिंग, मिक्सिंग में spatulation, trituration, geometric dilation, sifting, tumbling, packaging, तमाम सारी बातें वही हैं। ये इतनी इंपॉर्टेंट यहाँ पर नहीं है, सेम यहाँ पे लिख लेना, same as tablet and capsule, same as tablet and capsule. ये इसलिए लिख दिया कि अगर कभी आ जाए तुमसे क्वेश्चन आ जाए कि बताओ कि रिकॉन्स्टिट्यूटेड पाउडर को कैसे बनाते हैं, तो तुम कहो ये तो हमने पढ़ा ही नहीं था, लेकिन जो टैबलेट वाला है वही यहां पे लिखना है, ठीक है। प्रॉब्लम्स इन पाउडर मैन्युफैक्चर, क्या प्रॉब्लम आती है भाई? प्रॉब्लम बड़ी सिंपल है, जो वोलेटाइल सब्सटेंस होते हैं, यूटेक्टिक मिक्सचर्स होते हैं या लिक्विड्स होते हैं या एंड हाइग्रोस्कोपिक सब्सटेंसेस होते हैं into the powder presents problem that require special treatment. बात समझ में आ रही है, क्लियर है बातें, ठीक है ना। तो वोलेटाइल सब्सटेंस आपको क्लियर है। यूटेक्टिक मिक्सचर, यूटेक्टिक मिक्सचर्स क्या होते हैं? कुछ ऐसे मिक्सचर्स होते हैं जो अगर आपस में मिक्स कर दिए जाए तो पानी में बदल जाते हैं, ठीक है। दो पाउडर फॉर्म में थे, उनको मिक्स कर दिया, देखा कि वो पानी में बदल गए, ऐसे कुछ मिक्सचर्स होते हैं। लिक्विड्स, जो लिक्विड्स होते हैं, ठीक है, हाइग्रोस्कोपिक सब्सटेंस जो पानी को खींचते हैं, ऐसे अगर पाउडर्स हैं, ठीक है, तो उनको बनाने में प्रॉब्लम्स आती है, अदरवाइज उनको लिए स्पेशल ट्रीटमेंट देनी पड़ती है, अदरवाइज कोई दिक्कत नहीं होती है। क्लियर है बातें? और ये लेक्चर हमारा खत्म हो जाता है। तो ये लेक्चर देखा जाए तो एक्चुअली मेरे को एक्चुअली स्टार्टिंग में बोलना चाहिए था, फास्ट फॉरवर्ड करके देखना, क्योंकि इसमें, अ, स्टेप्स हैं कि कैसे रिकॉन्स्टिट्यूट किया जाता है, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बात बाकी तो कुछ खास नहीं था यहाँ पर, सारी चीज़ें टैबलेट और कैप्सूल वाली ही है, ठीक है ना। मैं बेटा बार बार कह रहा हूँ बच्चों को, फिर भी अभी मैं देखता हूँ बहुत से बच्चे इनको ये नहीं पता है कि, अ, नोट्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया होता है। मैं बार बार कह रहा हूँ इसको, अगर आप लोगों के फ्रेंड्स वगैरह हैं तो बता दें कृपया करके कि लिंक वीडियो के लेक्चर्स के नीचे मिल जाता है, ठीक है ना। और ये मेरा नंबर है, ठीक है, उसके बाद भी बच्चे कॉल करते हैं, दैट इज गुड कि पूछ लेते हैं एटलीस्ट कि सर ये प्रॉब्लम है। और ये अपना मस्त ऐप है जिसके अंदर बहुत सारी चीज़ें हैं जिसका आप लोग यूज़ कर सकते हो अपनी प्रैक्टिस करने के लिए, ठीक है। तो करना क्या है, हमेशा की तरह पढ़ते रहो, रिवाइज करते रहो। All the best.